नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल बायोग्राफी इन हिंदी में दोस्तों आज हम बात करेंगे भारती मूल की अमेरिकी अंत्रिक्ष यात्री सुरीता विल्यम्स की ये अमेरिकी नौसेना की अधिकारी है और वे अमेरिकी अंत्रिक्ष एजनसी नासा की जरिये अंत्रिक्ष में यात्रा करने वाली भारती मूल की दूसरी महिला है इन्होंने एक महिला अंतिक्ष यात्री के रूप में 195 दिनों तक अंतिक्ष में रहने का किर्थिमान स्थापित किया है तो आए जानते हैं उनके जीवन के बारे में लेकिन उससे पहले यदि आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया हो तो उसे सब्सक्राइब करें और मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बैल का बटन दवाना ना भूलिएगा सुनीता विलियम का जन्म अमेरिका के ओहायो राज्जी के युकलिट सिटी में 19 सब्टमबर 1965 में हुआ था इनके पिता डॉक्टर दीपक पंडिया 1964 में भारत से अमेरिका चले गए थी इनकी माता उर्सिलिन वोनी पंडिया स्लोवेन अमेरिकी मुल्की है सुनीता के पिता का संब्बन भारत के गुजरात राज्जी के महसाना जिले से है और सुनीता की मा का संब्बन स्लोवेनिया से है सुनीता ने मैसाचुसेट्स के निधम हाई स्कूल से सन 1983 में स्कूल की पढ़ाई की और सन 1987 में युनाइट स्टेट्स नैवल अकेडमी से फिजिक साइंस में ग्रेजुएशन किया इसके बाद उन्होंने फ्लॉरिडा इंस्टिटूट अफ टेक्नलोजी से 1995 में इंजिनेरिंग मैनेजमेंट में मास्टर्स किया सन 1987 में सुनिता विल्यम्स को उनकी पढ़ाई और परिश्रम के बलपर युनाइट स्टेट्स नेवी में कमिशन अधिकारी की पोस्ट मिली और नेवल कोस सिस्टम कमांड में छे महिने के टेंप्रेरी असाइमेंट के बाद उन्हें बेसिक डाइविंग ऑफिसर बनाया गया सन 1989 में उन्हें नेवल एर ट्रेनिंग कमांड भेज दिया गया जहां उन्हें नेवल एविएटर न्युक्त किया गया इसके बाद उन्होंने हेलिकॉप्टर कॉंबेट स्पोर्ट स्क्वार्डरन में ट्रेनिंग गी और इन्हें नॉर्फॉल्ग वर्जीनिया में अपॉइंट किया गया इसके साथ उन्होंने भूमत्य सागर, रेट सी और पारिशन गल्फ में ऑपरेशन डेजर्ट शील्ड और ऑपरेशन प्रोवाइट कमफर्ट के दोरान कारी किया सितंबर 1922 में उन्हें H46 टुकडी का ऑफिसर इंचार्ज बनाकर मियामी भेजा गया इस टुकडी को हरीकेन एंड्रियो रिलीफ ऑपरेशन के लिए भीजा गया था सन 1983 के जनवरी महिने में सुनीता ने यूएस नेवल टेस्ट पाइलेट स्कूल में अभ्यास प्रारम किया और दिसंबर मामे कोर्स पूरा कर लिया दिसंबर 1995 में उन्हें यूएस नेवल टेस्ट पाइलेट स्कूल में रोटरी विंग डिपार्टमेंट में प्रशिक्षक और स्कूल के सुरक्षा अधिकारी के तौर पर भेजा गया वहाँ उन्होंने UH-60, UH-6 और UH-58 जैसे हलिकॉप्टर्स को उड़ाया इसके बाद उन्हें USS साइपान पर वायू यान संजालग और असिस्टेंट एयर बॉस के तौर पर भेजा गया सन 1998 में जब सुनिता का चैन नासा के लिए हुआ तब वे USS सैपान पर ही कारियरत थी सुनिता विल्लियम्स का एस्ट्रोनाट कैनिडिट प्रशिक्षन जॉन्सन स्पेस सेंटर में अगस्ट 1998 में प्रारम हुआ 9 दिसंबर 2006 में सुनिता को अंतरिक्ष यान डिस्कवरी से अंतरराश्ट्री अंतरिक्ष केंडर भीजा गया जहां उन्हें एक्सपेडिशन 14 दल में शामिल होना था अप्रेल 2007 में रूस के अंतरिक्ष यादरी बदले गए जिससे ये एक्सपेडिशन 15 हो गया सुनिता विलियम्स जब स्पेस में जाने की तैयारी कर रही थी तब वे अपने साथ भगवत गीता, हिंदु देवता गनेश की एक छोटी मूर्थी और कुछ समोसे भी ले गई थी एक्सपेडिशन 14 और 15 के दोरान उन्होंने जनवरी 31, फेबरी 4 और फेबरी 9 2007 को अपने तीन स्पेस वॉक किये इसके साथ ही वह महिला अंतरिक्ष यातरी के रूप में 95 दिनों तक अंतरिक्ष में रहने का विश्व किर्थिमान स्थापित कर चुकी है सबसे ज़्यादा समय तक स्पेस वॉक का किर्थिमान भी उन्ही के नाम पर है 6 अप्रिक 2007 को उन्होंने अंतरिक्ष में ही बॉस्टन मेराथन में भाग लिया और 4 घंटे 24 मिनिट में पूरा किया अंतरिक्ष में मैराथन में दोडने वाली वे पहली विक्ती बन गई 22 जून 2007 को वे प्रित्वी पर वापस आ गई सन 2012 में सुनीता एक्सपीडिशन 32 और 33 से जुड़ी उन्ही 15 जुलाई 2012 को बैकोनूर कॉस्मोड्रोम से अंतरिक्ष में भीजा गया उनका अंतरिक्ष यान सोयूज अंतराश्य अंतरिक्ष केंद से जुड़ गया वे 17 सितंबर 2012 में एक्सपीडिशन 33 की कमांडर बनाई दे ऐसा करने वाली वे सिर्फ दूसरी महिला है सितंबर 2012 में उन्होंने अंतरिक्ष में त्रेथलो करने वाली वो पहली वेक्ती बनी 19 नवंबर को सुनीता विल्यम्स पृत्वी पर वापस लोटाई मार्च 2016 तक विल्यम्स ने 50 गंटे और 40 मिनिट के लिए 7 स्पेस वाप करे है विल्यम्स को सबसे अनुभवी अंतरिक्ष चालकों की सूची में नंबर 7 पे रखा गया है सुनीता विल्यम्स की शादी माइकल जे विल्यम्स से हुई माइकल ओरेकॉन में फैडर पुलिस ऑफिसर है सुनीता और विल्यम्स के विवा को लगभग 20 वर्ष से अधिक हो चुका है और दोनों अपने करियर के शुरुवाती दिनों में हलिकॉप्टर गुडाया करते थे सुनीता विल्यम्स ने अपने कारी छेतर में उपलब्दियों के लिए कई सम्मान भी प्राप्त किये है 2008 में भारस सरकार ने सुनीता विल्यम्स को पद्मपुशन से सम्मानित किया है 2013 में गुजरात विश्वित्याले ने डॉक्टरेट की मानद उपादी प्रदान की है सन 2013 में स्लोवेनिया द्वारा गोल्डन ओर्डर फॉर मैरिट्स प्रदान किया गया है तो दोस्तों ये थी एक होनहार और काविल भारती मुल्की अमेरिकी अंतिक्ष्यात्री सुनिता विल्यम्स की जीवनी आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके लिए अपने व्यूस कमेंड में जरूर लिखे और मेरी वीडियो को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और बैल का बटन दबाना ना भूलिएगा धन्यवाद